तो मैं make code dot microbit dot org में जाके एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहा हूँ। जब हमारे को ये रेडियो फ़ंक्शन यूज़ करना है तो सबसे पहले हमारे को जो दो micro:bits हम यूज़ करेंगे, जो एक ट्रांसमीटर बनेगा और एक रिसीवर बनेगा, हमें उन दोनों को सेम ग्रुप में लाना है। तो इसके लिए मैं कह रहा हूँ कि on start set the radio group, और यहाँ पर आप कोई भी number between one and two two fifty five choose कर सकते हो, पर जो भी आप यहाँ यूज़ करोगे वही आपको बाकी जो भी आप रिमोट्स बनाना चाहते हो, और आप more than one micro:bit use कर सकते हो, जो कि आपस में फिर सेंड एंड रिसीव करेंगे रेडियो सिग्नल्स, उस उन सब की वैल्यू सेम होनी चाहिए। तो अभी मैं यहाँ पे आ, कह रहा हूँ कि set the radio group to maybe two, and उसके बाद हम चाहते हैं कि जब बटन ए प्रेस हो तो कोई ये जो हमारा ट्रांसमीटर micro:bit है ये एक सिग्नल भेजे रिसीविंग micro:bit को, जो कि light sensor वाला micro:bit है, और उसकी वजह से भी हमारा जो मोटर की फंक्शनैलिटी है वो ट्रिगर हो जाए। तो मैं यहाँ कह रहा हूँ इनपुट में जाके कि when button A is pressed, radio में जाके हम कह रहे हैं कि एक कोई नंबर भेजना, एंड लेट्स से वो नंबर ज़ीरो है, और ज़ीरो के साथ मे बी हम चाहेंगे कि हमारा जो garage डोर है वो खुल जाए। तो just for the fun of it मैं यहाँ पर एक एल ई डीज़ भी डाल रहा हूँ। ये हमारा ट्रांसमीटर वाला micro:bit है, और मैं कह रहा हूँ कि जब बटन ए प्रेस हो तो ज़ीरो नंबर भेजना, और हम वहाँ पे ट्रिगर करेंगे कि दरवाज़ा खुल जाए। तो मैं यहाँ पे इस तरीके का एक सिंपल सा एलईडी का आइकॉन बना रहा हूँ कि एज इफ़ दरवाज़ा खुल गया है, और मैं इसी को डुप्लीकेट करके कह रहा हूँ कि ऑन बटन बी प्रेस, और हम चाहेंगे कि बी में डोर क्लोज हो जाए, तो मैं कह रहा हूँ कि on button B press send a radio signal with a number one, और जब वन हो तो हम चाहेंगे कि वहाँ पर हमारा दरवाज़ा जो है वो बंद हो जाए। और हम चाहते हैं कि जो दोनों आइकॉन हैं ये हमारे ट्रांसमीटर micro:bit में कुछ एक सेकंड के लिए रहें और उसके बाद गायब हो जाएं। तो इसके लिए मैं बेसिक में जाके यहाँ कह रहा हूँ कि pause for thousand milliseconds which is one second, and उसके बाद मैं कह रहा हूँ बेसिक में जाके क्लियर स्क्रीन, और मैं यही डुप्लीकेट करके यहाँ भी कह रहा हूँ।
तो ये हमारा ट्रांसमीटर का कोड है। मैं इसको जो हमारा दूसरा micro:bit है इससे अटैच कर रहा हूँ और मैं इस micro:bit को अपने लैपटॉप से अटैच करके ये कोड मैं अपने micro:bit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो जब हम बटन ए दबा रहे हैं तो हमारे को ये ओपन डोर का आइकॉन दिख रहा है और जब हम बटन बी दबा रहे हैं तो हमारे को क्लोज डोर का जो आइकॉन है ये दिख रहा है। तो ये हमारा ट्रांसमीटर का कोड जो है ये रेडी है। तो अब मैं वापस जो हमारा रिसीवर का कोड था उस पे जाके अब हम यहाँ चाहते हैं कि जब वहाँ से हमारे को ज़ीरो या वन मिले तो अकॉर्डिंगली हमारी मोटर का बिहेवियर जो है वो डिटरमिन हो। तो यहाँ मैं वापस फिर रेडियो में जाके कह रहा हूँ, हम वहाँ से एक नंबर भेज रहे हैं तो मैं ये on radio received received number ये वेरिएबल जो है ये या तो ये इसकी वैल्यू जो है ये ज़ीरो हो सकती है या वन हो सकती है। तो मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि लॉजिक में जाके एक इफ़ देन का स्टेटमेंट ला रहा हूँ कि on radio received if the received number is, हम इसकी कंपैरिजन करके इक्वालिटी चेक करना चाहते हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि if the received number is zero, तो ज़ीरो में तो हम चाहते हैं कि यही सेम चीज़ हो जो यहाँ पर हो रही है। तो मैं ये आ, पूरा ये डुप्लीकेट करके इसके अंदर की कमांड सारी यहाँ डाल रहा हूँ, क्योंकि हम चाहते हैं कि जब हमारे को रिमोट में जब हमारा ए बटन प्रेस हो, जो हमारा रिमोट ट्रांसमीटर micro:bit है उसमें जब ए बटन प्रेस हो तो ज़ीरो नंबर जाए और हमारा garage खुल जाए। तो वही चीज़ हमने यहाँ पर जो हम पहले लाइट लेवल से कर रहे थे वही हम यहाँ पे पूरी कमांड्स रिपीट कर रहे हैं। और फिर मैं एक और इसी इफ़ के लूप को डुप्लीकेट कर रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि अगर हमारा रिसीव्ड नंबर जो है वो वन है तो हम चाहते हैं कि जो हमारी मोटर है वो रिवर्स डायरेक्शन में 50% स्पीड में लेट्स से थ्री सेकेंड्स के लिए चले। और लाइकवाइज मैं ऊपर भी कह रहा हूँ कि ये थ्री सेकेंड्स के लिए चले। और यहाँ पर भी मैं कह रहा हूँ कि जो हमारा मोटर है, जो हमारी मोटर है वो तीन सेकंड के लिए चले। तो ये अब हमारा दोनों आ, हमने कंडीशंस यहाँ पे डिफ़ाइन कर दी हैं कि अगर लाइट लेवल 240 से ऊपर होगा तब भी हमारा मोटर का ओपनिंग डोर एक्शन जो है वो ट्रिगर हो जाएगा, या remote control में हमारे को ज़ीरो मिलेगा तब भी हमारा जो garage डोर है वो खुल जाएगा, और अगर हमारे को remote control में वन मिलेगा तो जो हमारा garage डोर है वो लेफ़्ट मोटर रिवर्स में चलेगी, यानी कि हमारा दरवाज़ा जो है वो बंद हो जाएगा।
और मैं यहाँ पे रेडियो में जाके हमारे को इस micro:bit को सेम रेडियो ग्रुप में डालना है, तो मैं यहाँ जाके कह रहा हूँ कि on start set the radio group to two, क्योंकि हमने जो हमारा ट्रांसमीटर है उसको भी रेडियो ग्रुप टू में डाला है, तो हम इसको भी रेडियो ग्रुप टू में डाल रहे हैं। और मैं अब इस कोड को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ अपने micro:bit पर, जो हमारा रिसीवर micro:bit है उस पर ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो अब हम अपने पूरे सिस्टम को टेस्ट करके देख सकते हैं कि अगर मैं अपने जो हमारा ये ट्रांसमीटर micro:bit है इसमें बटन ए दबाता हूँ तो हमारी मोटर एक डायरेक्शन में चल रही है, और अगर मैं बी बटन दबाता हूँ तो हमारी मोटर दूसरी डायरेक्शन में चल रही है। और अगर मैं जो हमारा रिसीवर micro:bit है उस पर लाइट शाइन करता हूँ तब भी हमारी जो मोटर है वो ट्रिगर हो जाती है। तो ये हमारा जो सिस्टम है ये ठीक चल रहा है। जो हमारा फाइनल टेस्ट है वो है कि हम इसको प्रॉपर garage की तरह यूज़ करके देखें। हमारा Smart Garage जो है ये तैयार है और अब अगर हम हमारी गाड़ी यहाँ पर आती है तो एक ऑप्शन है कि आ, हम जो ये remote control है हम इससे ऑपरेट कर सकते हैं। तो अगर मैं बटन बी दबाता हूँ तो जो हमारा डोर है वो खुल जाता है, और अगर मैं बटन ए दबाता हूँ तो जो हमारा डोर है वो बंद हो जाता है। ये थोड़ा ज़्यादा यहाँ पर मूवमेंट हो रहा है, तो हमने जो थ्री सेकेंड्स का कोड लिखा था उसको थोड़ा हमें ठीक करना पड़ेगा, पर अदरवाइज़ जो हमारा रिमोट है ये एकदम ठीक चल रहा है। और दूसरा जो ऑप्शन है वो है कि हम गाड़ी की हेडलाइट को हम सेंसर पे शाइन करें, तब भी हमारा डोर ऑपरेट होना चाहिए। तो मैं पहले बंद कर रहा हूँ। मेरी टॉर्च की जो बैटरी है वो थोड़ी वीक हो गई है, इसलिए उसको पास ले जाना पड़ रहा है। हमारा Smart Garage जो है वो ठीक काम कर रहा है, रिमोट से भी और light sensor से भी। आई होप आपको ये प्रोजेक्ट पसंद आया।